बीटा क्लैंप या जिसको sliding Clamp भी कहेंगे या इसको बीटा सब यूनिट भी कहेंगे, ये पॉलीमरेज थ्री एंजाइम का की एक यह सब यूनिट है। और वो जो सब यूनिट है वो दो आइडेंटिकल प्रोटीन चेन्स की बनी हुई है और वो दोनों जो आइडेंटिकल प्रोटीन चेन्स हैं वो आप आपस में मिलकर एक रिंग शेप्ड स्ट्रक्चर या सर्कल बनाते हैं जिसको वो डीएनए के साथ अपनी पकड़ बनाता है और वो थोड़ा लूजली अटैच रहता है ताकि रेप्लिकेशन प्रोसेस को फैसिलिटेट कर सके। It keeps polymerase associated with the template DNA. ये दोनों डीएनए टेम्पलेट्स पर अटैच रहता है, बीटा क्लैंप लीडिंग टेम्पलेट पर भी रहता है और लैगिंग स्ट्रैंड टेम्पलेट पर भी अटैच रहता है। जो बीटा क्लैंप पॉलीमरेज के साथ लीडिंग स्ट्रैंड टेम्पलेट पर अटैच होता है वो पूरे जब तक फोर्क सर्वाइव करेगा, जब तक फोर्क सर्वाइव करेगा तब तक वो लीडिंग स्ट्रैंड पर वो बीटा क्लैंप सर्वाइव करेगा अपने पॉलीमरेज के साथ। जो लैगिंग स्ट्रैंड टेम्पलेट पर बीटा क्लैंप बनेगा वो बीटा क्लैंप बनता रहेगा और हटता रहेगा, बिगड़ता रहेगा, और उसके साथ जो पॉलीमरेज अटैच रहेगा वो उससे बार-बार एक ओकाजाकी फ्रेगमेंट की जब सिंथेसिस वो कर लेगा आरएनए प्राइमर के ऊपर, तब अपने को वहाँ से डिसंगेज कर लेगा उस बीटा क्लैंप से, और फिर दूसरे बीटा क्लैंप के साथ, एक न्यू बीटा क्लैंप के साथ वो अपने को एसोसिएट करेगा। जो न्यू बीटा क्लैंप बनेगा वो जहाँ पर RNA primer, lagging strand DM, DNA template है, वहाँ पर ये जो, अ, पॉलीमरेज है वो अपने को न्यू बीटा क्लैंप के साथ एसोसिएट करेगा और वो जो है फोक के बहुत नज़दीक होगा। कुछ और एसेसरी प्रोटीन्स होती हैं जिनको कहा जाएगा Clamp Loader. ये भी एक मल्टी सब यूनिट प्रोटीन है और ये बीटा क्लैंप को डीएनए टेम्पलेट पर लोड करती है। कहाँ लोड करेगी? लैगिंग स्ट्रैंड टेम्पलेट पर, जहाँ पर आरएनए प्राइमर होगा, जहाँ पर डीएनए टेम्पलेट होगा, वहीं पर ये जो है नई बीटा क्लैंप को, नए बीटा क्लैंप को वहाँ पर लोड करेगा और उसके साथ पॉलीमरेज जो है अटैच होगा और एक नए ओकाजाकी फ्रेगमेंट की सिंथेसिस वहाँ स्टार्ट करेगा। उसके बाद ये Clamp Loader जब न्यू बीटा इस, अ, क्लैंप को डीएनए टेम्पलेट पर लोड कर देगा तब ये अपने को रिलीज कर लेता है।